Welcome back, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य के इस कड़ी में। हम लोग देख रहे हैं एक कहानी यह भी, यह आत्मकथा देख रहे हैं जिसकी लेखिका है मन्नू भंडारी। आज इसका पंद्रहवां भाग देखेंगे। इससे पहले के वीडियो आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके क्रमबद्ध तरीके से देख तक देख सकते हैं। आ, यह नेट जेआरएफ के सिलेबस में है। आ, किस नाम से प्लेलिस्ट है? आत्मकथा जीवनी अन्य गद्य विधाएँ इकाई दस, इकाई दस खोज लीजिएगा, कुछ ना मिले तो ठीक है। अन्य गद्य विधाएँ इकाई दस, तो वहाँ पे सभी क्रमबद्ध तरीके से मिलेगा। देखते हैं, शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक और शेयर भी। अक्षर प्रकाशन से राजेंद्र के संपादन में हंस का पहला अंक प्रकाशित हुआ अगस्त सन 1986 में। राजेंद्र की चीर प्रतीक्षित आकांक्षा, न जाने कितने कितने वर्षों से आकांक्षा उनके मन में पल रही थी। राजेंद्र के डायरियों के न जाने कितने पन्नों में अलग अलग समय में बने पत्रिका के बजट के आंकड़े अंकित हैं। कितनी बार कितने लोगों के साथ योजना बनी, कहीं कहीं तो बात इतनी आगे भी बढ़ी कि लगा बस अब तो पत्रिका निकल ही जाएगी, पर पता नहीं ऐन मौके पर क्या कुछ होता कि योजना कार्यान्वित नहीं हो पाती और निराशा की एक परत और इनके मन पर चढ़ जाती। निराशा की एक और परत इनके मन पे चढ़ जाती। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि ऐसी अंतिम योजना श्री आर के मिश्रा के साथ बनी थी और उस समय पैट्रियट हाउस में काफ़ी हाउस काफ़ी महत्वपूर्ण पद पर थे। वहाँ से निकलने वाले दैनिक पैट्रियट और पत्रिका लिंक को देखते थे। उनकी योजना थी कि वहीं से एक हिंदी पत्रिका भी निकाली जाए और इसी सिलसिले में वे शायद राजेंद्र से मिले भी थे। कुछ ही मुलाकातों के बाद योजना ने आकार ग्रहण कर शुरू किया। आ, योजना आकार ग्रहण करना शुरू किया और मुझे लगा कि इस बार योजना ज़्यादा गंभीर, ज़्यादा ठोस आधार पर बढ़ रही है, इसलिए अब तो शायद पत्रिका निकल ही जाएगी। पर पता नहीं इस बार भी ऐन मौके पर बात कहाँ गड़बड़ाई कि वह सारी योजना भी ठप। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि ज़रूर राजेंद्र का ऐसा आग्रह रहा होगा और जिसे इन्होंने सारी बात के अंत में जैसे तैसे प्रकट भी किया ही होगा कि संपादन में इन्हें पूरी स्वतंत्रता चाहिए, यानी कि उनके संपादन में किसी का कोई हस्तक्षेप नहीं रहेगा। अब कोई व्यक्ति या संस्था पैसा लगाएगी, पत्रिका छापेगी, बेचेगी, सारी व्यवस्था करेगी तो उससे बिल्कुल तटस्थ और निरपेक्ष होकर तो बैठने से रही। हो सकता है कि बात राजेंद्र के किसी ऐसे ही आग्रह पर टूटी हो, पर यह मेरा अनुमान मात्र है। लेकिन क्योंकि मैं राजेंद्र के व्यक्ति से थे व्यक्तित्व से अच्छी तरह परिचित हूँ, इसलिए कह सकती हूँ कि यह अनुमान बहुत ही निराधार नहीं होगा। मैं जानती हूँ कि राजेंद्र कहीं भी किसी भी तरह का हस्तक्षेप तो बर्दाश्त ही नहीं कर सकते हैं, न अपनी ज़िंदगी में न अपने काम में, और शायद किसी की बासगिरी के तले ये काम भी नहीं कर सकते हैं। इसलिए तो नौकरी करने से हमेशा कतराते रहें तो बात कैसे बनती। उस समय भले ही बात टूटने का अफसोस हुआ हो, पर आज तो सोचती हूँ कि अच्छा ही हुआ कि योजना शुरू होने से पहले ही टूट गई। अगर शुरू हो जाती तो चार कदम चलने के बाद ही उसका टूटना निश्चित था। हाँ, इतना ज़रूर कहूँगे कि मिश्रा जी हिंदी पत्रिका निकालने की अपनी योजना के बारे में पूरी तरह गंभीर थे और कुछ समय बाद उन्होंने गंगा नाम की पत्रिका निकाली।
हालाँकि उसके निकलने से पहले ही गौतम नवलखा के सहयोग से राजेंद्र हंस शुरू कर चुके थे। किसके सहयोग से? गौतम नवलखा के। और हिंदी जगत में उसने केवल अपनी पहचान ही नहीं बना ली थी, बल्कि इतने कम समय में थोड़ी ख्याति भी अर्जित कर ली थी। गंगा के संपादन की जगह नियुक्ति हुई है कमलेश्वर। गंगा के संपादक की जगह नियुक्ति हुई कमलेश्वर की। इससे मुझे कतई कोई आश्चर्य नहीं हुआ। आश्चर्य तो हुआ इस बात पर कि एक समय के अभिन्न मित्र कमलेश्वर जी ने कभी तीन तिलंगे तिकड़ी नई कहानी के तीन स्तंभ के नामों से इनकी अभिन्नता ही प्रकट की जाती थी। कुछ अंकों के बाद ही इसी पत्रिका में अपनी कलम से कीचड़ उछालने का सिलसिला शुरू किया। उनका प्रमुख लक्ष्य तो राजेंद्र ही होते थे। कभी कभी कुछ छींटे मुझ पर भी पड़े ज़रूर थे। राजेंद्र भी इस कला में कम माहिर तो नहीं, मतलब राजेंद्र भी अपनी तरफ़ से कीचड़ उछालते थे। प्रसंग हो न हो, जब तब एक दुलत्ती झाड़ना प्रिय सगल रहा है राजेंद्र का भी, आज से नहीं बरसों पहले से। कभी कभी साहित्यकारों की इसी वृत्ति पर गुस्सा भी आता है, दुख भी होता है, पर उपाय क्या है? हाँ, किसी और को कोई अच्छा में हरकत हो, कोई बेहया सॉरी <laughs> किसी की कोई अक्षम्य हरकत हो, कोई बेहद घटिया कर्म किसी के खाते में जुड़ा हो तो ज़रूर प्रहार करना चाहिए, सख्त से सख्त भाषा में करना चाहिए, दो टूक शब्दों में खोल कर रख देना चाहिए उसके कुकर्मों का ब्यौरा। लेकिन सख्त भाषा का भी एक लेखकी संयम होता है, होना चाहिए, वरना गाली गलौज की भाषा या फिर खाल खींचकर भूसा भरवा दूँगा जैसी अशोभनीय बातें प्रहार कम और नगल प्रलाप ज़्यादा लगने लगती है। और हाँ, यह भी ज़रूरी है कि आप जिस आरोप को लेकर सामने वाले को ध्वस्त कर रहे हैं उसकी बुनियाद सच पे टिकी हो। साहित्यकारों की साहित्यकारों की यह कीचड़ उछालू वृत्ति कभी कभी मुझे इतना विचलित कर देती है कि मैं भी अपने पर संयम नहीं रख पाती। खैर, अब इस सारे प्रसंग पर विराम लगाती हूँ, सिर्फ इस तकलीफ भरे एहसास की अभिव्यक्ति के साथ कि जब तक गंगा निकली कमलेश्वर जी ग्रीन पार्क में ही रहे थे। हौज खास के बिल्कुल सामने ही ग्रीन पार्क, चाहो तो पैदल ही चले जाओ, पर उसके बावजूद हम लोगों का आना जाना न के बराबर ही रहा। दो तीन बार वे लोग आए तो दो तीन बार हम लोग भी गए होंगे। तब कभी कभी ज़रूर मुझे उन दिनों की याद आया करती थी जब दिल्ली आने के बाद हम लोग राकेश जी, कमलेश्वर जी, राजेंद्र और मैं करीब करीब रोज़ ही मिलते थे। मिलने के स्थान भले ही बदलते रहते थे, कभी काफ़ी हाउस तो कभी एक दूसरे के घर, लेकिन मिलना तो तय ही रहता था। और आज कई बार मैं सोचती हूँ, खिंचती भी हूँ, क्यों मैं इन पुरानी बातों से मुक्त नहीं हो पाती। शायद मेरे पास इन लोगों की तरह न भविष्य है, न भविष्य की योजना, न योजनाएँ, न भविष्य के सपने, और एक भविष्यहीन ज़िंदगी अपने अतीत के उजले धुंधले पक्षों के साथ ही तो लिपटती चिपटती रहती है, रहेगी। हाँ, तो लंबे अरसे की जद्दोजहद के बाद आखिर गौतम नवलखा के सहयोग से राजेंद्र के संपादन में हंस का प्रकाशन शुरू हो गया। हंस निकला तो मैं भी बहुत खुश, और इस खुशी ने ही बरसों बाद मुझसे एक कहानी भी लिखवा डाली। राजेंद्र ने बड़े आग्रह के साथ कहा था, हंस के पहले अंक में तुम्हारी कहानी जानी ही चाहिए, समझ लो कि अनिवार्य है यह और बस।
कुछ तो हंस के निकलने की खुशी के कारण और कुछ राजेंद्र के आग्रह के कारण मैं भी संकल्प करके बैठ ही गई। परिणाम, नायक खलनायक विदूषक कहानी लिखी। कौन कहानी? नायक खलनायक विदूषक। बहुत डरते डरते ही मैंने यह कहानी राजेंद्र को पढ़ाई। डरते ही, डरते हुए इसलिए कि राजेंद्र ही तो थे इनके मुख्य पात्र। पर राजेंद्र ने ऐसी कोई भी प्रतिकूल प्रतिक्रिया नहीं दिखाई, न चेहरे से न हाव भाव से, बल्कि उन्होंने तो कहा, उन्होंने तो कहानी की सराहना भी की। नायक खलनायक विदूषक। नायक भी हैं, खलनायक भी हैं, विदूषक भी हैं राजेंद्र। इतना ही नहीं, यह शीर्षक भी उन्हीं का दिया हुआ है। पता नहीं क्यों लगने लगा कि हंस के साथ शायद मेरा लिखना भी शुरू हो जाए, और इस विचार के साथ ही मन ही मन मैंने यह निर्णय भी ले लिया कि अगर पत्रिका जम गई तो मैं भी नौकरी छोड़कर इसी के साथ जुड़ जाऊंगी। लेकिन अपनी सोच और अपनी खुशी से ज़्यादा खुशी तो मुझे इस बात की थी कि आखिर अब जाकर राजेंद्र को अपनी मनचाही ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। इतने सालों से अच्छा चला तो ज़रूर रहे थे, पर न उसमें इनकी रुचि थी न गति। हो सकता है मनचाहा काम करके उससे मिलने वाला संतोष और उससे भी ज़्यादा उससे मिलने वाले यश से इनके व्यक्तित्व की बहुत सारी गांठें खुलने लगेंगी, चाहे धीरे धीरे ही सही, और ये अधिक सहज ज़िंदगी जीने लगेंगे। ये संतुष्ट सहज होंगे तो बहुत संभव है कि हमारे आपसी संबंधों के बहुत सारे खम पेच भी ठीक होंगे, वरना मेरी सहन शक्ति भी अब अपनी अंतिम सीमा तक पहुंच चुकी थी। लेकिन सचमुच मूर्ख थी मैं जो यह सब समझे बैठी थी। या यह भी हो सकता है कि हंस के आरंभ के तीन चार साल भारी संकट के दिन थे। राजेंद्र तो कभी कुछ बताते नहीं थे, लेकिन इधर उधर से जो कुछ भी जान पाते उससे कभी कभी तो यह भी लगता कि हंस का अस्तित्व ही खतरे में है। अब संकट की ऐसी स्थिति में इनका व्यक्तित्व तो कैसे सहज होता भला। मेरी यातना तो दोहरी थी, भीतर से कोई संबंध नहीं, संवाद नहीं। राजेंद्र अपने कमरे में, मैं अपने कमरे में, लेकिन बाहर सबके बीच बिल्कुल सहज सामान्य स्थिति का भ्रम बनाए रखने की मशक्कत। मित्रों, परिचितों और परिवारवारियों का खाना पीना भी हो रहा है, साहित्यिक कार्यक्रमों में शिरकत भी हो रही है, लेकिन राजेंद्र ने मुझे कभी नहीं बताया कि अक्षर में जवाहर जी के साथ की भागीदारी टूटने के मूल में क्या था। राकेश जी के साथ बेहद आत्मीयता और उष्मा से भरे संबंध क्यों और कैसे असहाय होने की स्थिति तक पहुंच गए, और अब क्या हुआ गौतम के साथ कि हंस को कभी शीला संधू शीला संधू को देने की बात सुनाई पड़ रही है तो कभी प्रभा खेतान को। मैंने तो जो भी जितना भी जाना दूसरे लोगों के माध्यम से ही जाना, राजेंद्र ने तो कुछ बताया ही नहीं। तो ज़िंदगी के जीने की मेरी सारी खुशफहमी को ध्वस्त करते हुए फिर कुछ ऐसा घटा कि अंततः मुझे निर्णय लेना ही पड़ा। बस बहुत हुआ, अब साथ क्वेश्चन मार्क चल पाना बिल्कुल बिल्कुल संभव नहीं है। इससे कहीं बड़े बड़े झटके मैंने झेले थे, लेकिन उस समय मेरा लिखना बराबर चल रहा था और वहीं मुझे इन झटकों से उबार लेता था। आज लेखन की शक्ति के बारे में सोचती हूँ तो आश्चर्य होता है। आदमी यदि निरंतर लिखता रहे तो कितनी आपदाओं विपदाओं को सहज ही दरकिनार कर सकता है। आप लिखते रहें और आपका लिखा बराबर स्वीकृत चर्चित भी होता रहे तो कैसी ऊर्जा का संचार होता रहता है आपके भीतर। यह तो मैंने खुद अनुभव किया है, वरना निष्क्रिय मन के चलते तो छोटी छोटी बातें भी आपके लिए असहाय हो जाती हैं। मतलब आप पढ़ते रहें, लिखते रहें, बाकी छोटी छोटी बातों से चिंता आपको नहीं करनी पड़ेगी। तभी तो पुरानी घटनाओं के मुकाबले इस बार जो हुआ वो बहुत साधारण था, लेकिन उसके बावजूद मैंने अलग रहने का निर्णय ले लिया और दो टूक शब्दों में राजेंद्र को अपना निर्णय सुना भी दिया। या यह भी हो सकता है कि मेरे इस निर्णय के पीछे राजेंद्र की ऐसी हरकतों का एक अनवरत सिलसिला रहा हो। अब जहाँ तक मेरा मानना है कि यही बात है, अनवरत सिलसिला है, क्योंकि यह एक दिन की तो बात है नहीं, जिस पर विराम लगने की अब तो दूर दूर तक कोई संभावना नहीं रह गई थी। बहरहाल जो भी हो, मैंने बेहद ठंडे, निरावेग लेकिन दृढ़ शब्दों में कहा, राजेंद्र जी आप एक महीने में अपने लिए किसी मकान की व्यवस्था कर लीजिए, क्योंकि अब मेरे लिए आपके पास रहना संभव नहीं। अच्छा है, अलग रहेंगे तो आप भी ज़्यादा स्वतंत्र रहेंगे और मैं भी ज़्यादा तनाव मुक्त। आज सहज ही कल्पना कर सकती हूँ कि मेरी इस बात से राजेंद्र के अहम को कितनी ठेस लगी होगी। राजेंद्र ही क्या, कोई भी पुरुष होता तो उसे भी लगती, यानी कि अब तलाक की बात मन्नू भंडारी जी ने कह दी। पुरुषों को इस बात का अनुभव तो है कि वह अपनी पत्नियों को घर से निकाल बाहर करे, या बहुत हुआ तो ऐसा निर्णय दोनों ही की सहमति से हो। केवल पत्नी अपनी इच्छा और पहल पर ऐसा निर्णय ले ले और पुरुष उससे सहज भाव से स्वीकार कर ले, यह तो स्त्रियों की बराबरी का दावा करने वाले, उनके अधिकारों का डंका पीटने वालों के लिए भी संभव नहीं था। यह बात मैं केवल अपनी पीढ़ी के पुरुष के लिए लिख रही हूँ। मन्नू भंडारी ने काफ़ी सोच समझ के, संभल संभल के लिखा है। तो जैसे कि पुरुष कह दे कि निकलो घर से, महिला के लिए उस समय सामान्य बात थी, लेकिन मन्नू भंडारी ने ही कह दिया कि मन्नू भंडारी ने अपने ही मेहनत से वो लिया था ना, इसलिए कह दिया कि अपने घर आप अपने लिए नया मकान देख लीजिए। काफ़ी साल पहले एक बार कमलेश्वर जी ने राजेंद्र को लिखा था, यदि तुम यदि मन्नू से विच्छेद नहीं चाहते हो तो तुम्हें उन कारणों को तो दूर करना ही होगा जो मन्नू को बार बार इस दिशा की ओर मोड़ते हैं। लेकिन राजेंद्र जिंदगी तो केवल अपनी शर्तों पर जीना चाहते थे। हाँ, मुझसे ज़रूर अपेक्षा करते थे कि मैं इनकी हर बात या हरकत को सहज भाव से स्वीकार करूँ। नहीं जानते इसे अपना धैर्य कहूँ या बेशर्मी कहूँ या कौन जाने मेरे मन में राजेंद्र के प्रति लगाव के कुछ ऐसे सूत्र बचे हुए थे जो इतना सब बर्दाश्त करने के बाद भी टूटते नहीं थे। और मैंने राजेंद्र के साथ एक निहायत ही असंतुलित ज़िंदगी जीते हुए पूरे तीस साल गुजार दिए, यानी तीस साल बाद इनका तलाक हुआ। और शायद इसी कारण राजेंद्र को यह उम्मीद थी कि एक महीने की इस अवधि में हमेशा की तरह मैं फिर पिघल जाऊंगी और गाड़ी चल पड़ेगी। स्वाभाविक भी था, क्योंकि जब मैंने अपने संबंधों को एक झटके से नकार देने वाले झटकों को झेल कर भी ऐसा निर्णय नहीं लिया तो इनके मन में भी एक आश्वस्ति का भाव घर कर चुका था कि ये कुछ भी करे, मैं रोऊंगी, धोऊंगी, लड़ूंगी, झगड़ूंगी, बस इसके आगे कभी नहीं जाऊंगी। लेकिन इस बार एक महीना बीत जाने पर भी न मैंने अपने निर्णय बदला न अपना व्यवहार। सो अब राजेंद्र के लिए जाना अनिवार्य हो गया। राजेंद्र के सामने समस्या थी कि वे इस समय कई संकटों से घिरे हुए थे। हंस के अस्तित्व का संकट तो था ही, पर उससे भी बड़ा संकट था आर्थिक। ये इस स्थिति में नहीं थे कि किराए का मकान लेकर उसे चला सकें। सो अंततः ये अपने मित्र गिरीश अस्थाना, कहाँ गिरीश अस्थाना, गिरीश अस्थाना के पेइंग पेस्ट की तरह रहने लगे। पेइंग गेस्ट <laughs> मतलब गेस्ट रहेंगे लेकिन पे करेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि दोनों पति पत्नी बड़े स्नेही भाव के थे। बड़ी खुशी से उन्होंने राजेंद्र को रखा और इनका ख्याल भी पूरा रखते थे। इस सब के बावजूद उनकी अपनी सीमाएँ थी, उस घर की भी सीमाएँ तो थी ही। कोई दो महीने बाद ही एक दिन शाम को अचानक बिना किसी सूचना के बिना किसी सूचना के गिरिराज किशोर और बासुदा यानी बासु चटर्जी प्रकट हुए। मैं थोड़ा चकित पर जल्दी उनके आने का राज खुला। दोनों ने एक स्वर में कहा, बस बहुत हुआ, अब हम राजेंद्र का सामान लेकर आ रहे हैं। अस्थाना दंपत्ति के सारे स्नेह और देखभाल के बावजूद राजेंद्र काफ़ी तकलीफ में है वहाँ। एक अलग कमरे की व्यवस्था न होने से बरामदे में रहकर पढ़ना लिखना कितना मुश्किल होता है, यह क्यों नहीं सोचती हैं आप? अब आप अपना गुस्सा थूकिए, हंस को लेकर वह वैसे ही संकट में है, ऊपर से रहने की प्रॉपर व्यवस्था नहीं है, और भी जाने क्या क्या कहते समझाते रहे, वह सब मुझे याद नहीं, याद है तो केवल इतना कि मैंने बड़ी नम्रता पर दृढ़ता के साथ हाथ जोड़ लिए थे, नहीं बासुदा अब और नहीं, जब तक मैं साथ निभा सकती थी निभा दिया, जब तक मैं बर्दाश्त कर सकती थी कर लिया, लेकिन अब और नहीं। ज़रूर ही कुछ रहा होगा मेरे स्वर में, मेरी भंगिमा में कि फिर उन्होंने आग्रह नहीं किया। गिरिराज जी तो बहुत कुछ जानते भी थे, हमेशा राजेंद्र को गलत भी कहते थे, सो अब और अधिक आग्रह भी करते तो किस मुँह से। आखिर उन्होंने छह महीने के लिए राजेंद्र को गेस्ट राइटर की तरह आईआईटी कानपुर में बुला लिया, जहां वे उन दिनों रजिस्ट्रार की तरह काम कर रहे थे। राजेंद्र कानपुर चले तो गए, लेकिन हंस तो दिल्ली से निकल रहा था, जिसका संपादन इन्हें करना था, सो महीने बीस दिन में एक चक्कर दिल्ली का लगाना इनके लिए अनिवार्य था। ये पहली बार आए तो टिंकू के यहाँ ठहरे दिल्ली में। टिंकू ने मुझे भी फ़ोन किया कि मम्मी पप्पू आए हैं, <laughs> पापा शाम को तुम भी इधर ही क्यों नहीं आ जाती, एक साथ खाना खाएंगे। नहीं जानती इस बुलाने के पीछे टिंकू के मन में कोई इरादा रहा हो, हालांकि उसने इस तरह की कोई बात कभी कही नहीं। मैं भी चली गई, बस खाना खाकर चुपचाप लौट आई। लेकिन दूसरी बार ये आए तो इन्होंने हौज खास के घर की ही घंटी बजाई। दरवाज़ा मैंने ही खोला, देखा तो चकित, पर जब आ ही गए तो भीतर तो आना ही था। और फिर तो हर बार यहीं आने का सिलसिला शुरू हो गया, जो छः महीने बाद सारे सामान के साथ फिर यहीं आकर रहने लगने पर समाप्त हुआ। आज मैं अच्छी तरह कल्पना कर सकती हूँ कि जो कुछ भी हुआ उसके बाद फिर से हौज खास आकर रहने का निर्णय लेते समय राजेंद्र को किस जद्दोजहद से गुजरना पड़ा होगा, अपने अहम के साथ किस तरह का समझौता करना पड़ा होगा, या कि या कहीं ऐसा तो नहीं कि अलग रहना ही नहीं चाहते हों, जैसा कि इन्होंने कभी कमलेश्वर जी से कहा भी था, और संकटपूर्ण स्थिति की आड़ लेकर ये फिर साथ रहने चले आए हों, क्योंकि इतना तो ये अच्छी तरह जानते थे कि एक बार सामान लेकर आ खड़े होने के बाद न तो फिर मैं लौट जाने के लिए कह पाऊँगी और न ही भड़ाक से दरवाज़ा बंद कर पाने की अभद्रता कर पाऊँगी। इनका अनुमान सही था। नहीं जानती कि यह मेरी कमजोरी थी या मेरा संस्कार, या कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे भीतर भी यह उम्मीद जग गई हो। भयंकर भूल, महामूर्खतापूर्ण उम्मीद कि इस घटना के बाद शायद इन्हें अपनी गलतियों का एहसास हुआ हो और अब ये नहीं, अब ये पर नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। होता तो हमारे आपसी व्यवहार में कुछ तो बदलाव आया होता। बेहद संकटपूर्ण स्थितियों में ही ये लौटकर फिर मेरे पास आने को मजबूर हुए थे और मैं भी लौटने पर इन्हें नकार नहीं पाई तो साथ रहने की स्थिति को खुले मन से स्वीकार भी नहीं पा रही थी। फिर वहीं अलगावपूर्ण साथ संवादहीन संबंध और उसे निभाए जाने की मजबूरी, यानी एक बार ऐसा फिर से हुआ तीस सालों बाद। थोड़ा सा दूर रहे, अलगाव की स्थिति बनी, फिर साथ रहने लगे। इसके कुछ महीनों बाद ही यानी फरवरी उन्नीस सौ नवासी में मुझे अचानक न्यूरोलॉजिया का पहला अटैक हुआ। लंबे समय से जैसे तनावपूर्ण स्थिति मैं झेल रही थी, हो सकता है उसी का परिणाम हो, हो सकता है कारण कुछ और भी हो, और भी रहे हों। मैंने तो कभी इस बीमारी का नाम तक नहीं सुना था, हम भी नहीं सुने, आप लोग भी नहीं सुने होंगे। क्लास में पढ़ाते पढ़ाते अचानक एक असह्य दर्द के मारे ज़मीन पर गिरकर मैं बुरी तरह चीखने लगी। लड़कियां हैरान परेशान, कोई हवा करने लगी, कोई पानी लाया, किसी तरह पकड़कर मुझे डिपार्टमेंट तक ले गई। दर्द का वह दौर गुजर चुका था, मैं एकदम बेजान सी हो गई थी। तभी किसी ने सुझाया कि तुमने अभी जो दांत का काम करवाया, ज़रूर उसी समय तुम्हारी कोई नर्व डैमेज हुई है, तुम तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाओ। दर्द का यह करंट बाईं तरफ की नीचे वाली दाढ़ से शुरू होकर बाएं चेहरे को झकझोरता हुआ निकल गया था। मैं सीधे अपने डॉक्टर के पास गई तो सारी बात सुनकर उसने दोनों हाथ से अपना सिर पकड़ लिया। ओह, यह तो न्यूरोलॉजिया है। न्यूरो न्यूरो मतलब कि नस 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 का जो आपका मांसपेशी है, नस, वहाँ का न्यूरोलॉजिया का अटैक है। दुनिया में आज तक तो इसका कोई इलाज नहीं निकला। हाँ, चारों ओर रिसर्च तो बहुत हो रही है। दर्द रोकने के लिए सिर्फ यह एक सेडेटिव है और उन्होंने शुरू के दो तीन दो दिन छः छः गोली खाने को लिख दी। सामान्यतः न्यूरोलॉजिस्ट जिसे आधी गोली से शुरू करते हैं, लेकिन इन्होंने दो दो गोली दो दिन तक छः छः गोली खाने को दी। चार गोली खाकर ही मेरी जो हालत हुई मैं बता नहीं सकती। शरीर का संतुलन तो ऐसा गड़बड़ाया कि अपने आप खड़े हो पाना संभव ही नहीं रहा। एक घुट पानी भी पीती तो एक गिलास पानी निकल जाता। बराबर लग रहा था मैं गई, बस अब मैं गई। मतलब एक घुट पानी पियो पसीना इतना निकल जाए। यह तो गनीमत है कि उस समय सुशीला मेरे पास आई हुई थी, यानी इनकी बड़ी बहन, पर उसे दूसरे दिन ही लौटना था अपने ससुराल के किसी आयोजन में जहां उसकी उपस्थिति अनिवार्य थी। उधर राजेंद्र को भी दूसरे ही दिन किसी गोष्ठी में भाग लेने के लिए श्रीनगर यानी हिमाचल प्रदेश, उस समय हिमाचल प्रदेश के जाना था। सुशीला ने कहा कि राजेंद्र जी आप चले जाएंगे तो मन्नू को देखेगा कौन, उनकी हालत देख रहे हैं। लेकिन राजेंद्र के लिए गोष्ठी ज़्यादा ज़रूरी थी, वहीं गए। इतना ही नहीं, फ़ोन पर मीरा भाभी यानी गिरिराज की पत्नी आग्रह कर कर के कह रहे थे कि अरे मन्नू नहीं जा रही तो क्या हुआ। इतना ही नहीं, फ़ोन पर ये मीरा भाभी को आग्रह करके कह रहे थे कि अरे मन्नू नहीं जा रही तो क्या हुआ। उस गोष्ठी में आ, मैं भी आमंत्रित थी और यह जानकर ही मीरा भाभी ने भी गिरिराज के साथ चलने का कार्यक्रम बना लिया था। मैं तो हूँ, देखिए तो क्या मौज करवाता हूँ, अरे खूब मस्ती कर मारेंगे, आप अपना कार्यक्रम बिल्कुल कैंसिल नहीं करेंगी। ज़ोर ज़ोर से बोले जा रहे थे, सब मैं सुन रही थी, बल्कि मेरे छटपटाते मन पर मौज करेंगे, मस्ती मारेंगे जैसे शब्द खुदते चले जा रहे थे और उससे उपजी तकलीफ आंसुओं में बहती चली जा रही थी। आज जब उन बातों को याद करती हूँ तो कभी कभी यह भी लगता है कि कहीं यह उनके अहम पर की गई चोट का प्रतिकार ही तो नहीं था। पर नहीं, बीमारी के मौके पर इन इनके ऐसे व्यवहार का यह कोई पहला मौका तो था नहीं। अपने और टिंकू के संदर्भ में तो मैंने पहले ही यह सब झेल चुकी थी। खैर, सुशीला के किए हुए इंतजाम के बलबूते पर संकट की वह घड़ी तो गुजर गई। सुशीला के किए इंतजाम पे गुजर गई। चोट का एक निशान जरूर रह गया। हाँ, इतना लिखा तो यह भी ज़रूर लिखूँगे कि मेरी इस तकलीफ़ की बात जानकर शर्मा जी ने पंत हॉस्पिटल के न्यूरोसर्जन डॉक्टर ब्रह्म प्रकाश से मेरे लिए समय लिया तो वहाँ मुझे ज़रूर राजेंद्र ही लेकर आए। हाँ, जो सही बात है लिखना ही चाहिए। तो वहाँ पे राजेंद्र ही ले गए। इसके बाद जब जब वहाँ जाना पड़ा राजेंद्र ही लेकर गए। Two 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 two. ज़िंदगी फिर अपने पुराने ढर्रे पर चल पड़ी। राजेंद्र जी जी जान से हंस के अस्तित्व को बचाने उसे जमाने में जुटे थे और मैं अपनी इस नई बीमारी से जूझ रही थी। सेडेटिव खाने के बाद भी जब तक दर्द के करंट गुजरते तो मैं कुछ समय के लिए बेजान सी हो जाती। डॉक्टर से जब इस दर्द की बात करती तो वे कह देते कि सेडेटिव की थोड़ी मात्रा और बढ़ा दीजिए, क्योंकि इसकी मात्रा तो आपको खुद तय करनी होगी। जितनी गोलियों से दर्द पूरी तरह नियंत्रण में आए उतनी गोलियाँ तो आपको लेनी ही होगी, पर बढ़ाइए धीरे धीरे, जिससे आपका शरीर इसका अभ्यस्त होता चला जाए और इसकी प्रतिकूल प्रतिक्रियाएँ ना हो। यह बहुत ज़रूरी है। मेरे चेहरे पर फैली परेशानियों को देखकर वे कहते हैं, अब क्या किया जाए, इसका कोई इलाज तो आज तक निकला नहीं। यूँ बाहर रिसर्च तो बहुत ही हो रहा है पर लेकिन इस पर लेकिन, और वे हाथ झटक देते और मैं सोचती कि पता नहीं यह मेरे कौन से जन्मों का फल है कि स्थितियों ने मुझे बहुत भाग्यवादी तो बना ही दिया है। सारे लाइलाज रोग मुझे ही झेलने भोगने हैं। हाँ, डॉक्टर यह ज़रूर कहते हैं कि बल्कि आगाह करते हैं कि आप किसी तरह का भी कोई टेंशन मत पालिए, क्योंकि इतना समझ लीजिए कि मानसिक तनाव से इस बीमारी का सीधा संबंध है। डॉक्टर से तो मैं कुछ नहीं कहती, पर मन ही मन सोचती कि कैसे मुक्त हूँ मैं इस तनाव से। इसमें तो कोई संदेह नहीं कि स्वभाव से ही मैं बहुत तनावग्रस्त हूँ, लेकिन यदि अनुकूल परिस्थितियाँ मिलती, अपना तो भरा साथ मिलता, तो निश्चित रूप से मेरे ये सारे तनाव ढीले ही नहीं बल्कि समाप्त ही हो जाते हैं या बहुत कम हो जाते हैं। पर मुझे जो साथ मिला उससे मुझे न कोई सहयोग मिला न स्नेह मिला। अगर कुछ मिला हो तो केवल जिम्मेदारियों का अनवरत बोझ और असहाय यातनाएँ। यह मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि आज की हर स्त्री घर परिवार के अतिरिक्त और भी न जाने कितनी जिम्मेदारियाँ निभाती है, उसमें अपनी ऊर्जा खर्च करती है, लेकिन अपने साथी का सहयोग, प्यार भरा लगाव निरंतर उस ऊर्जा की क्षतिपूर्ति भी करता रहता है। मेरे साथ क्या हुआ, मैं सिर्फ खर्च ही करती रही और एक स्थिति ऐसी आई कि मैं बिल्कुल खाली खोखली हो गई। रोगग्रस्त शरीर, निष्क्रिय जीवन, खंडित आत्मविश्वास की किरचों में लिपटा व्यक्तित्व। यह तो मेरे मित्रों, परिवार वारियों परिवारियों, परिचितों का स्नेह ही मुझे थामे रहा, वरना कोई आश्चर्य नहीं कि मैं लगभग टूट ही जाती। खैर, आत्मदया में लिपटी यह गाथा अब बिल्कुल बंद, क्योंकि मुझे खुद इससे बड़ी चिढ़ है। पर क्या करूँ, लाख कोशिशों के बावजूद जब तब इससे इसके दौरे पड़ ही जाते हैं। ज़िंदगी चल तो पड़ी, लेकिन मेरा मन इस स्थिति के मुक्त होने के लिए अब बुरी तरह छटपटाने लगा था। लिखना तो बंद हो ही गया था। घरों में होने वाली गोष्ठियों की संख्या भी घटती जा रही थी और सबकी अपनी अपनी परेशानियाँ, अपनी अपनी समस्याएँ, अपनी अपनी व्यस्तताएँ। फिर जब से सबने अपने अपने घर बना लिए थे, घरों में दूरियाँ भी बहुत बढ़ गई थी और घरों की ये बाहरी दूरियाँ जाने अनजाने, चाहे अनचाहे जैसे कहीं मनों में भी, यानी मन की दूरी भी फैलती पसरती जा रही थी। कॉलेज कॉलेज से भी मन उचटता जा रहा था, पर सेवानिवृत्ति में तो अभी भी दो साल बाकी थे। हाँ, यह मैंने तय कर लिया था कि इसके बाद कॉलेज से पाँच साल के लिए मिलने वाला री एम्प्लॉयमेंट मैं बिल्कुल नहीं लूँगी। न तो अब मुझे इस घर के लिए कुछ करना है और न ही मुझे अब इस घर में रहना है। जब भी सोचती हूँ कि कहाँ जाकर रहूँगी तो कलकत्ता ही आँखों के आगे उभरता। शायद इसलिए कि उस समय मुझे एक गहरे लगाव, एक भावनात्मक सुरक्षा की ज़रूरत बड़ी शिद्दत के साथ महसूस हो रही थी और यह मुझे केवल अपने परिवारियों के बीच ही मिल सकती थी। परिवार के लोग तो यो इंदौर में भी काफ़ी थे, लेकिन अपनी मानसिकता के अनुकूल मुझे कलकत्ता ही लगता था। वहाँ मेरे पुराने मित्र परिचित लोग ही नहीं, मेरी अपने अनेक परम परम प्रिय छात्राएँ भी थी, जिनके मन में आज भी मेरे लिए वहीं स्नेह भरा सम्मान था। कहा तो मैंने किसी से नहीं, पर मन ही मन सोच रखा था कि कोई दो कमरे का मकान या बरसाती जैसी जगह सुशीला के आसपास कहीं ले लूँगी। वहीं दिल्ली जैसी दूरियाँ तो नहीं है, वहाँ दिल्ली जैसी दूरियाँ तो नहीं है, सो सभी भाई बहनों का स्नेह सहयोग मिलता रहेगा, लेकिन खुदा को तो कुछ और ही मंजूर था। उन्नीस सौ इक्यानवे में मैं सेवानिवृत्त हुई और कुछ महीनों बाद ही मेरे पास श्री विष्णुकांत शास्त्री विष्णुकांत शास्त्री ना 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 का प्रस्ताव आया। कलकत्ता में शास्त्री जी से हमारे बहुत अच्छे संबंध थे। वे उस समय कलकत्ता विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में थे और मैं रानी बिरला कॉलेज में। कई बातों पर बड़ी बहसें होती थी मेरी उनसे। कुछ समय तक तो हम लोगों ने अनामिका में भी साथ साथ काम किया, पर उनकी जिन बातों की छाप मेरे मन में छपी हुई है उनमें से एक है उनका कविता सुनाने का ढंग। बस एक बार शुरू हो जाए फिर तो हिंदी और बंगला कविताओं के ऐसी अजस्त्र धारा बह चलती थी कि उनके मुँह से कि सुनने वाला सराबोर हो जाए। दूसरे उनके उन्मुक्त छत फोड़ ठहाके, उनके बाद वैसे ठहाके मैंने केवल राकेश जी के मुँह से ही सुने थे। ये सब ये सब तब की बातें हैं जब शास्त्री जी राजनीति में सक्रिय नहीं हुए थे। उसके बाद जानते हैं कि विष्णुकांत शास्त्री तो राजनीति में भी थे, विधायक विधायक।
हालाँकि उनकी कविता ये सब हालाँकि उनकी कविता प्रेम तो तब भी बराबर बना रहा। खैर तो उन्हीं शास्त्री जी का फ़ोन मिला मुझे और आश्चर्य यह कि फ़ोन भी अपने घर में नहीं, सैल के घर में मिला, क्योंकि उस समय मैं सैल के यहाँ गई हुई थी। उन्होंने जैसे तैसे वहाँ का नंबर जुगाड़ करके मुझसे वहीं संपर्क साधा। मन्नू जी, मेरे कहने से आपको उज्जैन जाना होगा। उज्जैन पर क्यों, क्या है वहाँ? मैंने कुछ हैरानी से पूछा। प्रेमचंद सृजन पीठ के निदेशक के पद पर, और आप मना बिल्कुल नहीं करेंगी। नहीं जानती यह उनका आदेश था या आग्रह, पर जो भी था मैं जो भी था वे अपनी बात पर बहुत दृढ़ लग रहे थे। कल होने वाली मीटिंग में मैं आपका नाम प्रस्तावित कर रहा हूँ, इस आश्वस्ति के साथ कि आपको आपकी स्वीकृति मेरे साथ है। लगा वे बहुत हड़बड़ी में है और तुरंत उत्तर चाहते हैं, और मेरी मुसीबत यह है कि समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या जवाब दूँ। एक तरफ तो लग रहा था कि भगवान ने मेरे सामने थाली परोस कर रख दी, मेरी मनोकामना ही पूरी कर दी, लेकिन दूसरी तरफ डर, मैंने तो यह शहर कभी देखा ही नहीं, कैसा होगा शहर, कैसी होगी रहने की व्यवस्था, क्या करना होगा मुझे वहाँ जाकर, आदि आदि। संयोग से तीन चार दिन बाद का ही इंदौर का टिकट था मेरे पास, सो मैंने तुरंत उत्तर दिया। शास्त्री जी, काम तो मैं भी कुछ करना ही चाहती हूँ, खाली बैठे बैठे तो मेरे लिए भी समय काटना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन अंतिम स्वीकृति देने से पहले मैं सिर्फ एक बार उज्जैन शहर और वह घर देख लेना चाहती हूँ। आप तो जानते ही हैं कि मैं इस उम्र में, वह भी बीमारी की हालत में, लंबे समय तक बहुत असुविधाजनक स्थिति में रहना भी रहना मुश्किल होगा मेरे लिए। ठीक है, आप देख आइए, सुविधा आदि तो सब जुटा दी जाएगी, लेकिन अभी तो मैं आपका नाम प्रस्तावित कर ही रहा हूँ। आप अंतिम स्वीकृति देंगी तो निश्चिंत रहिए, यह प्रस्ताव नहीं निर्णय ही होगा। और उन्होंने फ़ोन काट दिया। यह सचमुच जल्दी में ही था। पता नहीं क्यों यह लिखते हुए आज अचानक मेरे दिमाग में यह बात आई कि हो सकता है कि शास्त्री जी को मेरे व्यक्तिगत जीवन की परेशानियों का आभास हो। कलकत्ता में मेरे निकट के लोग तो जानते ही थे, सो बात उन तक पहुँची हो तो आश्चर्य नहीं, और इसी के चलते उन्होंने मेरे लिए एक अवसर सुलभ करवाया हो। खैर जो भी हो, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता। मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार थी और शास्त्री जी उस समय बीजेपी में किसी ऊँचे पद पर पहुँच चुके थे। क्या थे सो तो मुझे उन <laughs> क्या थे सो तो मुझे उन सो सो तो मुझे न तब मालूम था न अब, न ही मैंने कभी जानने की कोशिश की। सो यह तो निश्चिंत ही था कि उनका प्रस्ताव निर्णय ही होगा। मतलब कुछ थे, विधायक थे, सांसद थे, पता नहीं कहाँ थे, मंत्री संतरी लंतरी। इंदौर पहुंचकर मुझे कलेक्टर का फ़ोन मिला कि आपको जब भी उज्जैन जाना हो मुझे सूचित कर दीजिएगा, मैं टैक्सी भेज दूंगा। इंदौर इंदौर उज्जैन जाना होगा। श्री प्रभाकर सोत्री उन दिनों भोपाल से निकलने वाली पत्रिका साक्षात्कार के संपादक तो थे ही, मध्य प्रदेश साहित्य परिषद के सचिव भी थे। उस नाते अब यह सारी जिम्मेदारी उनकी थी। उन्होंने ही कलेक्टर को भी फ़ोन किया था और इसकी सूचना मुझे भी दे दी। तारीख तय करने पर जब टैक्सी आई तो मेरे साथ बहन जी और जीजा भी चले।
सुविधा के लिए घर में क्या कुछ व्यवस्था और करवानी होगी, इस सब की जानकारी देने का जिम्मा बहन जी ने ले लिया, क्योंकि वे जानते थे कि ऐसी बातों के लिए मन्नू से मुँह की नहीं, मन्नू से मुँह ही नहीं खोला जाएगा। पहले हम कालिदास अकादमी पहुँचे, बड़ी खूबसूरत बड़ी खूबसूरत बिल्डिंग और वैसा ही चारों ओर का परिवेश, तबीयत खुश हो गई। वहाँ रथ साहब, क्या हुआ? पहले हम कालिदास अकादमी पहुँचे, बड़ी खूबसूरत बिल्डिंग और वैसा ही चारों ओर का परिवेश, तबीयत खुश हो गई। वहाँ रथ साहब और यादव साहब से मुलाकात हुई। रथ साहब के हम लोगों को लेकर सृजनपीठ तक गए। पिछले कुछ वर्षों से वहाँ निदेशक के पद पर श्री नरेश मेहता आसीन थे। अब वे लौट रहे थे और उस रिक्त स्थान को भरने के लिए मुझे वहाँ जाना था, निदेशक पद। उस समय महिमा जी उन्हें सामान सहित बटोर कर ले जाने के लिए वहाँ आई थी। आ, उन लोगों से मिलकर अच्छा लगा और नरेश जी ने भी मुझे इस बात के लिए प्रेरित किया कि मुझे यहाँ आ ही जाना चाहिए। हालाँकि अकादमी को देखकर मन जितना प्रसन्न हुआ, इस घर की हालत देखकर कुछ बूझा सा ज़रूर कुछ बुझ सा ज़रूर गया। घर काफ़ी खस्ता हाल में था, लेकिन अकादमी लौटकर बहन जी की बातों के आधार पर जब रथ साहब ने आश्वासन दिया कि घर की मरम्मत, रंगाई पुताई, पेंट आदि सब करवा दिया जाएगा, फ्रिज की व्यवस्था भी करवा दी जाएगी और यह आग्रह भी किया कि मैं अब ज़्यादा सोचूं नहीं, बस आ जाऊं। अंततः मैंने निर्णय ले ही लिया कि मैं उज्जैन कि मैं उज्जैन आना ही है हमको, मुझे। लौटते समय भोपाल में सोत्रे जी से मुलाकात हुई। मैंने उन्हें अपनी स्वीकृति दे दी। सुनकर वे प्रसन्न हुए और उन्होंने भी मुझे पूरी तरह आश्वस्त किया। रात दस बजे स्टेशन पर राजेंद्र को देखकर मुझे बहुत ज़्यादा आश्चर्य नहीं हुआ, क्योंकि अजीब बात है कि दिल्ली के बाहर जाते ही मेरे प्रति इनका व्यवहार बिल्कुल ही बदल जाया करता है। बाहरी दूरी ही उन्हें कहीं मेरे बहुत निकट ले आती है, लेकिन फिर भी इस बार मैं जिस हालत में दिल्ली छोड़कर आई थी उसके बाद मुझे उम्मीद नहीं थी कि यह स्टेशन आएँगे। पर गाड़ी में बैठते ही जब उन्होंने पूछा, यह क्या तुम प्रेमचंद सृजनपीठ पर जा रही हो? अभी अभी चलने से पहले टीवी समाचार में सुना मैंने। मैं तो भौचक, इस बात की तो मैं कल्पना तक नहीं कर सकती थी कि श्रोत्री जी इस साधारण सी बात को समाचार के रूप में प्रसारित करवा देंगे। पर आश्चर्य की इस भावना को पूरी तरह जब्त करके मैंने सर्द आवाज़ में केवल इतना ही कहा, हाँ जा रही हूँ। पर कब हुई यह सारी बात? तुमने तो पहले कभी बताया ही नहीं कुछ। राजेंद्र के स्वर में आश्चर्य से ज़्यादा आहत होने का भाव था, जो मन्नू अपनी हर बात चाहे कह के ला, कहने लायक हो या नहीं, केवल बात ही नहीं, अपना लिखा सोचा सब कुछ तो बिना किसी संकोच झिझक के मेरे सामने उड़ेलती आई है। मैं मैं चाहे अपना कुछ शेयर करूँ या न करूँ, वह मन्नू इतनी बड़ी बात पचा कैसे गई? इसमें बताने जैसा था ही क्या? मन्नू बोली, इसमें बताने जैसा क्या ही था। संक्षिप्त सा उत्तर देकर मैं फिर चुप हो गई। पर यह भी सोचा कि इतने लंबे समय तक के लिए तुम चली जाओगी तो पीछे यहाँ क्या होगा, कौन देखेगा इस घर को? आप तो शुरू से ही जाने कब कब कहाँ कहाँ जाते रहे, तब मैं संभाला करती थी या नहीं, अब आप संभालिए। अंधेरे में मुझे इनका चेहरा तो नहीं दिख रहा था, पर इनके स्वर में ऐसी मायूसी मैंने शायद पहली बार ही देखी। अवसर भी तो पहली बार ही आया था, पर न अब मुझे इनके आहत होना परेशान कर रहा था, न ही इनकी मायूसी विचलित, बल्कि ईमानदारी की बात तो यह है कि मुझे उस समय बड़ा संतोष मिल रहा था, आनंद आ रहा था। समझ लो कि बिना कुछ कहे बताए मनमाने ढंग से अपने निर्णय लेने का अधिकार केवल तुम्हें ही नहीं है। ऐसा मतलब खुशी हुई मन्नू जी को। समझ लो कि बिना कुछ कहे बताए मनमाने ढंग से अपने निर्णय लेने का अधिकार केवल तुम्हें ही नहीं है। यह राज, यह मन्नू भंडारी सोच रही हैं मन में। हाँ, पुरुषों को है, महिलाओं को भी है, सबको है। तो यह पंद्रहवां भाग समाप्त हुआ। एक कहानी अभी का आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए, लाइक भी करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।